नमस्कार साथियों, आज मैं आपको हरिकृष्ण प्रेमी द्वारा लिखी हुई ऐतिहासिक एकांकी मान मंदिर सुना रहा हूँ। प्रेमी जी हिंदी के वो साहित्यकार हैं जिन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से धर्मनिरपेक्षता, विश्व बंधुत्व और राष्ट्रीय जागरण जैसे महान संदेश दिए। प्रेमी जी का जन्म 1908 ईस्वी गुना ग्वालियर, मध्य प्रदेश में हुआ। इनके द्वारा लिखे हुए प्रमुख ऐतिहासिक नाटकों के नाम हैं रक्षाबंधन, शिवा साधना, प्रतिशोध, स्वप्नभंग, आहुति और विस्पान। वहीं इनकी लिखी हुई ऐतिहासिक एकांकी है मान मंदिर। यह एकांकी राजपूतों में एकता की आवश्यकता को रेखांकित करती है। मेवाड़ के महाराणा लाखा के सेनापति अभय सिंह बूंदी के शासक राव हेमू के पास मेवाड़ को केंद्रीय शक्ति मानते हुए उसकी अधीनता स्वीकार करने का अनुरोध करने जाते हैं, लेकिन राव हेमू मेवाड़ के समक्ष अपने समानता के अधिकार की बात करते हुए उनकी अधीनता स्वीकार नहीं करते और फलतः दोनों राजपूत शक्तियों में युद्ध होता है, जिसमें बूंदी की हाड़ा सेना विजयी होती है। तब महाराणा लाखा बूंदी को अपने आधिपत्य क्षेत्र में लाने की भीष्म प्रतिज्ञा करते हुए अन्न जल छोड़ देते हैं। तब एक चारणी नामक विदुषी महिला महाराणा लाखा से अनुरोध करती है कि वे बूंदी का नकली दुर्ग बनाकर उसे जीतकर अपनी प्रतिज्ञा पूरी करें, लेकिन महाराणा लाखा के ही एक हाड़ा सिपाही वीर सिंह हाड़ा बूंदी के इस नकली दुर्ग की रक्षा करते हुए अपने साथियों सहित वीर गति को प्राप्त होते हैं। इस प्रकार से यह ऐतिहासिक एकांकी बूंदी के हाड़ा चौहानों के अदम्य शौर्य और साहस की गाथा है। इस एकांकी का वाचन साथियों मैं आपके सम्मुख कर रहा हूँ। पहला दृश्य, स्थान बूंदीगढ़। बूंदी के राव हेमू अपने कमरे में मेवाड़ के सेनापति अभय सिंह से बातचीत कर रहे हैं। अभय सिंह, राव साहब, सिसोदिया वंश हाड़ाओं को आदर और स्नेह की दृष्टि से देखता है। राव हेमू, तो फिर आप बूंदी को मेवाड़ की अधीनता स्वीकार करने की आज्ञा लेकर क्यों आए हैं? अभय सिंह, राव साहब, हम राजपूतों की भिन्न भिन्न असंगठित शक्तियां विदेशियों का किस प्रकार सामना कर सकती हैं? आप तो जानते ही हैं कि जब तक पश्चिम से आने वाले आक्रमणकारियों को भारत के सभी राजाओं की सम्मिलित और संगठित शक्ति का सामना करना पड़ा, तब तक इस देश का मान नहीं घटा। लेकिन जैसे ही पृथ्वीराज और जयचंद्र ने देश की शक्ति को तीन तेहरे कर दिया, वैसे ही इस गौरवशाली देश का गौरव अस्त हो गया। राव साहब, इस बात की अत्यंत आवश्यकता है कि हम अपनी शक्ति एक केंद्र के अधीन रखें। राव हेमू, और वह केंद्र है चित्तौड़। अभय सिंह, इसमें भी कोई संदेह है राव साहब? यद्यपि अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का विध्वंस कर दिया था, किंतु वह विध्वंस भी कितना गौरवमय था। महारानी पद्मिनी का जौहर व्रत और मेवाड़ियों का वह अभूतपूर्व बलिदान क्या भुलाया जा सकता है? वह वंश कितने दिनों पूर्वजों के रक्त से सिंची भूमि से वंचित रहता, उसमें महाराणा हमीर जैसे प्रतापी वीर पैदा हुए। चित्तौड़ का गत गौरव फिर लौटा है। जो राजवंश पहले मेवाड़ के अनुगत थे, महाराणा लाखा चाहते हैं आज भी वे उसी तरह रहें। बीच की अव्यवस्था से लाभ उठाकर जो राजा और जागीरदार मेवाड़ी झंडे के नीचे से हट गए हैं, उन्हें उसी के नीचे आना चाहिए। बूंदी राज्य भी सदा से मेवाड़ के आश्रित रहा है। राव हेमू, बूंदी राज्य सदा से मेवाड़ के आश्रित, यह तुम क्या कहते हो? अभय सिंह जी, स्वर्गीय महाराज पृथ्वीराज के वंशजों को गहलोत राजपूत अपना गुलाम बनाना चाहते हैं। अभय सिंह जी, किस महाराणा ने हमारे पूर्वजों को बूंदी का पट्टा दिया था? अभय सिंह, पट्टा तो शायद नहीं दिया, लेकिन आप बता सकते हैं कि उन्होंने कैसे इस पठार पर अपना अधिकार जमाया है? राव हेमू, हमारे कुल गौरव स्वर्गीय देव सिंह की तीखी तलवार ने इस पर्वतमाला पर बसने वाले मीनों और भीलों को अपने काबू में करके उनसे इस देश को छीना है। मेवाड़ के सेनापति मेवाड़ के पट्टे ने नहीं, प्रलयंकर शंकर के अवतार देवसिंह हाड़ा के पुरुषार्थ ने हाड़ा वंश को इस भूमि का स्वामी बनाया है। हाड़ा वंश किसी की गुलामी स्वीकार नहीं करेगा, चाहे वह विदेशी शक्ति हो, चाहे वह मेवाड़ का महाराणा हो। अभय सिंह, किंतु क्या आज तक हाड़ा राव दशहरे और होली के उत्सवों में चित्तौड़ जाकर महाराणा के प्रति अपनी श्रद्धा और भक्ति के फूल नहीं चढ़ाते रहे? राव हेमू, केवल श्रद्धा और भक्ति के फूल ही नहीं, मेवाड़ की मान रक्षा में अपने लोहू का अर्घ्य भी चढ़ाते रहे हैं, प्राणों की बलि भी देते रहे हैं। अभय सिंह, तो आज आपको महाराणा की अधीनता स्वीकार करने में आपत्ति ही क्या है? राव हेमू, वह था एक वीर राजपूत का दूसरे राजपूत के प्रति स्नेह का आदान प्रदान। मेवाड़ के सिसोदिया वंश के प्रति बूंदी के चौहान वंशीय हाड़ाओं का प्रेम भाव अस्वाभाविक नहीं है। पृथ्वीराज के भी पहले से सिसोदिया और चौहान देश और जाति की मान रक्षा में रक्त का संगम करते रहे हैं। दो वंशों की रक्त धाराओं के संगम ने नीच ऊंच की भावनाओं को नष्ट कर दिया था। आज महाराणा न जाने किसके बहकावे में आकर एक बेसुरी तान अलापने लगे हैं। सेनापति, आप समझदार हैं, महाराणा को समझाइए। अभय सिंह, समझाऊं तो तब जब स्वयं समझूं। मैं तो यह जानता हूं कि राजपूतों को एक सूत्र में गूंथे जाने की बड़ी आवश्यकता है और जो व्यक्ति यह माला तैयार करने की शक्ति रखता है वह है महाराणा लाखा।
राव हेमू, शक्ति की बात न छेड़ो अभय सिंह, प्रत्येक राजपूत को अपनी शक्ति पर नाज है। इतने बड़े दंभ को मेवाड़ अपने प्राणों में आश्रय न दे, इसी में उसका कल्याण है। रह गई बात एक माला में गुंथने की, सो वह माला तो बनी हुई है। यह मेवाड़ का दृष्टि दोष है कि वह उसे देख नहीं पा रहा है। हाँ, उस माला को तोड़ने का श्री गणेश अब हो गया है। अभय सिंह, तो मेरा यहाँ तक आना व्यर्थ हुआ। आप महाराणा लाखा की आज्ञा को नहीं मानेंगे? राव हेमू, आज्ञा? हाड़ा आज्ञा के नाम से चिढ़ता है। अभय सिंह, किंतु अनुशासन का अभाव हमारे देश के टुकड़े किए हुए है। राव हेमू, प्रेम का अनुशासन मानने को हाड़ा वंश सदा तैयार है, शक्ति का नहीं। मेवाड़ के महाराणा को यदि अपने ही जाति भाइयों पर अपनी तलवार आजमाने की इच्छा हुई है तो उससे उन्हें कोई नहीं रोक सकता। बूंदी स्वतंत्र राज्य है और स्वतंत्र रहकर वह महाराणाओं का आदर करता रह सकता है। अधीन होकर किसी की सेवा करना वह पसंद नहीं करता। नेपथ्य में गान, कभी न अपनी आन गवाना, तुम हो अग्निपुत्र अभिमानी, हृदय तुम्हारा है तूफानी, तुमने भय से हार न मानी, कभी न जाना शीश झुकाना, कभी न अपनी आन गवाना, पाली है प्राणों में ज्वाला, राजपूत रण मद मतवाला, कब बंधन से बंधने वाला, चाहे अपनी जान गवाना, कभी न अपनी आन गवाना, गौरवहीन न जीवन जीना, चाहे पड़े गरल भी पीना, चाहे छलनी होवे सीना, पर न दासता को अपनाना, कभी न अपनी आन गवाना। राव हेमू, सुनते हो अभय सिंह, कोई क्या गा रहा है? यह है राजपूत के जीवन का मंत्र। आप मेवाड़ियों को यह बात नए सिरे से समझानी न होगी। आप महाराणा को समझाएं कि जिस धातु से मेवाड़ियों की तलवार बनी है, उसी से बूंदी के हाड़ाओं की भी। अभय सिंह, यह देश का दुर्भाग्य है कि आप महाराणा की आज्ञा नहीं मान रहे हैं। गाते गाते चारणी का प्रवेश। चारणी, रुक क्यों गए? मेवाड़ के सेनापति क्या कहते हैं, मैं भी तो सुनूं। अभय सिंह, ये राजनीतिक बातें हैं चारणी, तुम अपना गीत गाए जाओ, राजपूतों के हृदयों में आग लगाए जाओ। ये राजनीति के चक्कर तुम्हारी सीमा के बाहर हैं। चारणी, राजनीति? <laughs> वह हमारी सीमा के बाहर है, वह केवल राजाओं की है। वह दिन आएगा सेनापति जब राजनीति का उदय साधारण जनता में से होगा। मैंने सुना था मेवाड़ के सेनापति यहाँ आए हैं, इसीलिए दर्शन करने चली आई थी, और यह जानने भी कि इस समय जब देश का वातावरण शांत है, दो राजशक्तियों में क्या अभिसंधि हो रही है। राव हेमू, कुछ नहीं देवी, बड़े मगर छोटों को हजम कर जाना चाहते हैं। चारणी, तुम जो गीत गा रही थी उसमें राजपूत के जीवन का मूल मंत्र प्रतिध्वनित हो रहा था। तुम्हारे इस गीत को सार्थक करने का समय मानो आ रहा है। चारणी, तुम हाड़ाओं के प्राणों की आग सुलगाओ। चारणी, किंतु मेरे लिए तो हाड़ा और गहलोत दोनों बराबर हैं। राव हेमू, फिर न्याय और अन्याय को देखना होता है। आज मेवाड़ का बूंदी पर कोप हुआ है। राजपूत की तलवार राजपूत के ही खून की प्यासी हुई है। चारणी, सर्वनाश, महाकाल की जो मर्जी, यह भयंकर दुर्घटना भी कल्याणकारी सिद्ध हो। दोनों का दो तरफ प्रस्थान, पट परिवर्तन। दूसरा दृश्य, स्थान चित्तौड़ का राजमहल। महाराणा लाखा बहुत चिंतित और व्यथित अवस्था में कमरे में टहल रहे हैं। लाखा, मेवाड़ के गौरवपूर्ण इतिहास में मैंने कलंक का टीका लगाया है। यह बात नहीं कि सिसोदिया वंशियों ने कभी पराजय का मुख देखा ही नहीं, लेकिन उनकी पराजय भी विजय से अधिक उज्जवल होती रही है। अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय की घटना इस बात का प्रबल प्रमाण है। किंतु इस बार मुट्ठी भर हाड़ाओं ने हम लोगों को जिस प्रकार पराजित और विफल किया, उससे मेवाड़ के आत्मगौरव को कितनी ठेस पहुंची है, यह मेरा ही अंतःकरण जानता है। अभय सिंह का प्रवेश और महाराणा को अभिवादन करना। अभय सिंह, महाराणा जी, दरबार के सभासद आपके दर्शन पाने को उत्सुक हैं। महाराणा, सेनापति अभय सिंह जी, आज मैं दरबार में नहीं जाऊंगा। आप जानते हैं कि जब से हमें निमेरा के मैदान में बूंदी के राव हेमू से पराजित होकर भाग आना पड़ा, तभी से मेरी आत्मा मुझे धिक्कार रही है। बप्पा रावल और वीरवर हमीर का रक्त जिसकी धमनियों में बह रहा हो, वह प्राणों के भय से रण क्षेत्र से भाग आए, यह कितने कलंक की बात है। अभय सिंह, किंतु जरा सी बात के लिए इतना अनुताप क्यों करते हैं? महाराणा, हाड़ाओं ने रात के समय अचानक हमारे शिविर पर आक्रमण कर दिया। आकस्मिक धावे से घबराकर हमारे सैनिक भाग खड़े हुए। आप तो तब भी प्राणों पर खेलकर राव हेमू से लोहा लेना चाहते थे, किंतु हम ही लोग आपको वहां से खींच लाए। इसमें आपका क्या अपराध है और इसमें मेवाड़ के गौरव में कमी आने का कौन सा कारण है? महाराणा, जिनकी खाल मोटी होती है उनके लिए किसी भी बात में कोई भी अपयश, कलंक या अपमान का कारण नहीं होता, किंतु जो आन को प्राणों से बढ़कर समझते आए हैं, जिनका इतिहास पुकार पुकार कर कह रहा है कि अपमान भरे युग से आत्मसम्मानपूर्ण क्षण अधिक श्रेयस्कर हैं, जिनकी पच्चीस पच्चीस हजार महिलाएं देश और जाति की मान रक्षा के लिए एक बारगी जौहर की ज्वाला में जलकर मरण को अमर कर गई हैं, वे पराजय का मुख देखकर भी जीवित रहें, यह कैसी उपहासजनक बात है। सुनो अभय सिंह जी, मैं अपने मस्तक से इस कलंक के टीके को धो डालना चाहता हूँ। अभय सिंह, मेवाड़ के सैनिक आपकी आज्ञा पर अपने प्राणों की बलि देने को प्रस्तुत हैं। महाराणा, उनके पुरुषार्थ की परीक्षा का दिन आ पहुंचा है। मैं बप्पा रावल का वंशज प्रतिज्ञा करता हूं कि जब तक बूंदी के दुर्ग में सैन्य प्रवेश नहीं करूंगा तब तक अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा। बूंदी के दुर्ग पर जब तक मेवाड़ की पताका नहीं फहराएगी तब तक पानी की एक बूंद भी गले के नीचे उतारना मेरे लिए गोहत्या के समान होगा। अभय सिंह, महाराणा, छोटे से बूंदी दुर्ग को विजय करने के लिए इतनी बड़ी प्रतिज्ञा करने की क्या आवश्यकता है? बूंदी को उसकी धृष्टता के लिए दंड तो दिया ही जाएगा, लेकिन हाड़ा लोग कितने वीर हैं। चौहानों का इतिहास उनके प्राणों को उत्तेजित करता रहता है। युद्ध करने में यम से भी वे नहीं डरते। वे यद्यपि संख्या में कम हैं, किंतु अपने पहाड़ी प्रदेश में खूब सुरक्षित हैं। इसमें संदेह नहीं कि अंतिम विजय हमारी होगी, किंतु यह निश्चय पूर्वक नहीं कहा जा सकता कि इसमें कितने दिन लग जाएंगे। इसलिए ऐसी भीषण प्रतिज्ञा आप न करें। संपूर्ण मेवाड़ के सैनिक आपके इशारे पर मरने जीने के लिए प्रस्तुत हैं। आपके प्राणों का मूल्य स्वर्ग सिंहासन से भी अधिक है, कुबेर के धन से भी ज्यादा है। आपकी इस प्रतिज्ञा की बात सुनकर सब जगह अशांति के बादल छा जाएंगे और दो राजपूत वंशों में जो भयंकर वैमनस्य की ज्वाला जल उठेगी वह बुझाए न बुझेगी और उसका लाभ उठाएंगे विदेशी लोग, भारतीय सभ्यता के शत्रु। इसलिए आपसे मेरा नम्र निवेदन है कि आप मेवाड़ पर दया करके गहलोत वंश पर तरस खाकर राजपूत जाति के हित साधन के लिए और भारतीय स्वतंत्रता की मंगल कामना के लिए अपनी इस कठोर प्रतिज्ञा को वापस ले लें। महाराणा, आप क्या कहते हैं सेनापति? क्या कभी आपने सुना है कि सूर्यवंश में पैदा होने वाले पुरुष ने अपनी प्रतिज्ञा को वापस लिया है? महाराज दशरथ का उदाहरण हम लोगों के सामने है। प्राण जाएं पर वचन न जाही, यह हमारे जीवन का मूल मंत्र है। जो तीर तरकस से निकलकर कमान पर चढ़कर छूट गया, उसे बीच से ही लौटाया नहीं जा सकता। मेरी प्रतिज्ञा कठिनाई से पूरी होगी, यह मैं जानता हूँ, और इस बात की हाल के युद्ध में पुष्टि भी हो चुकी है कि हाड़ा जाति वीरता में हम लोगों की अपेक्षा किसी प्रकार हीन नहीं है। फिर भी महाराणा लाखा की प्रतिज्ञा वास्तव में प्रतिज्ञा है, वह पूर्ण होनी चाहिए। नेपथ्य में गान, तोड़ मोतियों की मतमाला, ये सागर से रत्न निकाले, युग युग से हैं गए संभाले, इनसे दुनिया में उजियाला, तोड़ मोतियों की मतमाला, ये छाती में छेद कराकर एक हुए हैं हृदय मिलाकर, इसमें व्यर्थ भेद क्यों डाला, तोड़ मोतियों की मतमाला, माँ का मान इसी माला से, बच रे हृदय द्वेष ज्वाला से, कर ले पान प्रेम का प्याला, तोड़ मोतियों की मतमाला, इनमें कोई नहीं बड़ा है, विधि ने इनको स्वयं गढ़ा है, तू क्यों बनता है मतवाला, तोड़ मोतियों की मतमाला। महाराणा, तुम गा रही थी चारणी, तुम संपूर्ण राजस्थान को एकता की श्रृंखला में बांधकर देश की स्वाधीनता के लिए कुछ करने का आदेश दे रही थी, किंतु मैं तो उस श्रृंखला को तोड़ने जा रहा हूँ। दो आन वाली जातियों में जानी दुश्मनी पैदा करने जा रहा हूँ। चारणी, यह आप क्या कहते हैं महाराज? आपकी विवेकशीलता पर सबको विश्वास है। जिस दिन सेनापति अभय सिंह बूंदी के राव के पास मेवाड़ की अधीनता स्वीकार करने का संदेशा लेकर पहुंचे थे, उसी दिन मैंने उन्हें सचेत किया था। उसके बाद जब मेवाड़ी सेना पराजित होकर लौट आई तो मैंने समझ लिया कि मेवाड़ और बूंदी दोनों ही देशों पर विपत्ति के बादल मंडरा रहे हैं। आज भी मैं आपसे अंतिम अनुरोध करने आई हूँ कि महाराणा समय के फेर से यद्यपि आज हाड़ा शक्ति और साधनों में मेवाड़ के उन्नत राज्य से छोटे हैं, फिर भी वे वीर हैं। मेवाड़ को उसके विपत्ति के दिनों में सहायता देते रहे हैं। यदि उनसे कोई धृष्टता बन पड़ी हो तो महाराणा उसे भूल जाएं और राजपूत शक्तियों में स्नेह का संबंध बना रहने दें। महाराणा, तुम बहुत देर से आई हो चारणी।
अभय सिंह, चारणी, महाराणा ने प्रतिज्ञा की है कि जब तक बूंदी के गढ़ को जीत न लेंगे वह अन्न जल ग्रहण न करेंगे। चारणी, दुर्भाग्य महाराणा, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। देश का कोई भी शुभ चिंतक इस विद्वेष की आग को फैलने देना पसंद नहीं कर सकता। अभय सिंह, किंतु महाराणा की प्रतिज्ञा तो पूरी होनी ही चाहिए। चारणी, उसका एक ही उपाय है, वह यह है कि यहीं पर एक मिट्टी का नकली दुर्ग बनवाकर उसका विध्वंस करके अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर लें। महाराणा, क्या आपको मेरा प्रस्ताव स्वीकार है? महाराणा, अच्छा, अभी तो मैं नकली दुर्ग बनवाकर उसका विध्वंस करके अपने व्रत का पालन करूंगा, किंतु हाड़ाओं को उनकी उदंडता का दंड दिए बिना मेरे मन को संतोष न होगा। सेनापति, नकली दुर्ग बनवाने का प्रबंध करो। सबका प्रस्थान। दृश्य एक व दो सुनने के लिए धन्यवाद।